देखे यह जो हमारी CNC टरनिंग मशीन है इसमें दो एक्सिज रहती है एक X-axis और एक Z-axis अभी अपने मशीन के सामने खड़े हैं जो अपने साइड यूँ आती है यह वाली एक्सिज इसको बोलता है मैं X-axis और जो यह वाली एक्सिज है इसको हम बोलेंगे Z-axis तो मैं फिर बत आ रहा हूँ यह वाली जो एक्सिज है जो हमारे सामने आएगी वो X-axis है और जो यह वाली है वो रहेगी Z-axis अभी जैसा कि मैंने आपको वाइट बोर्ड भी बताया था कि एक X-axis होते है और एक X-axis होते है तो क्या होगा अगर X-axis अपने साइड आ रही है तो वो माइनस हो होगा अगर वो वापी जा रही है उस साइड जा रही है तो X-axis पलस में जाएगा अगर Z यह साइड जा रहा है राइट साइड तो वो पलस होगा अगर Z यहां से